पुलिस को गुम्राय करने को लूट का दिया था रूप जिले की पुलिस ने पांच माए बाद एक महिला की हुई अंदे कतल की गुत्थी को सुल जाने में कामयाब रही दरसल पूरा मामला नांद घाट थाना छेतर ग्राम खापरी का है जहां 20 जनवरी 19 को घर में अकेली रही महिला की प्रेम कुमारी बंजारे की अग्यात आरूपी के दौरा सब्बल से हमला कर हत्या कर दी गई थी उसके बाद उसके पहने हुए सोने चांदी के जेवर लेकर फरार हो गया था हत्या के बात से ही लगातार पुलिस आरूपी तक पहुंचने का प्रियास करती रही पांच माय बाद पुलिस ने को पता चला कि महिला अपने पड़ोसी गौकरन सौनवानी के साथ हत्या के एक दिन प अब बाद पुलिए ति जिस पर कुछ जेवर उसके लगे वे तो पीचे वे ते इन्वस्टी के लाइन को भटकाने की अरुपी द्वरा नियत की देए थी पूश्टाज पर पुलिस ने स्विकार किया है कि मैं गलत नियाद से गोशा था ता तो मैंने उसके साथ गलत काम क ल्हें रिपोर्टि अपर शूक नाम्देव की इरपोर्ट कालेज में प्रेक्टिकल की जाच करने जा रही प्रोफेसर की टीम हुई हाथ्से का सिकार शड़क हात्से में पांच प्रोफेशर हुए घायल एक की हालत गंभीर गबालियर से आई टीम चतरपुर जिले के कालेज में चल रहे हैं प्रेक्टिकल की जाच करने आई थी खजराहू रेलवेज टेशन के पास पेर से टकरा कर कार मवेशी को बचाने के चक्कर में हुआ हाथसा पुलिस टीम ने मौके पर पहुँचकर सभी घायलों को कराया अस्पताल में भरती चतरपुर से हमारे संबाद्दाता अशोक नामदेव की रिपोर्ट पहुआ कि यहीं है जहारे संबाद्दात शरट सर्मा की रिपोर्ट चिकस्ता को की प्रदेश ब्यापी हरताल पश्चि म बंगाल में चिकस्ता को को पर हू रहे हमले के ब्रोध में चिकस्तै को की हरता wearing डाक्टर प्रेक्टिस एक्ट के तहित मांग कर रहे हैं सरकारी और निजी एस्पताल क्लीनिक रहेंगे बन मेडिकल एस्पताल भी रहेंगे हर्ताल पर चिकस्ताकों के द्वारा साम तक नहीं किया जाएगा एलाज डाक्टर प्रोटेक्शन एक्ट की मांग के चक्कर में डाक सुबै से ही मरीजों की लग रही है भीड